हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है soyabean ki sabji, जो खाने में तो टेस्टी लगती ही है और बनाना तो बिल्कुल आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी सोयाबीन ले लिया है। अब इसे जो है गर्म पानी में डालकर पाँच मिनट के लिए अच्छे से उबाल लेंगे कि सोयाबीन जो है अच्छे से फूल जाए। पाँच मिनट के बाद गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद दो तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे और इसका पानी जो है सोयाबीन का दबा दबा कर अच्छे से हम निकाल लेंगे। फिर हम उसी पैन में जो है एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सोयाबीन को हम उसी में डाल देंगे और इसे जो है पाँच मिनट तक मीडियम आंच पर जो है अच्छे से भून लेंगे। सोयाबीन जब अच्छे से भून जाएगा तब इसे जो है एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसी पैन में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, आधा टुकड़ा तेज़पत्ता डालेंगे, एक बड़ी इलायची डालेंगे और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा इसमें डालेंगे और एक चुटकी जो है इसमें हींग डालेंगे। और जब ये सब अच्छे से चटक जाएंगे तो एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ उसमें डाल देंगे और इसे जो है गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को जो है अच्छे से भून लेंगे। दो कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल देंगे। अगर आप लहसुन पसंद करते हैं तो उसे भी जो है कूट कर इसमें डाल सकते हैं और इसे जो है अच्छे से भून लेंगे। देखिए प्याज अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा आधे चम्मच से कम काली मिर्च का पाउडर और आधे चम्मच से कम लाल मिर्च का पाउडर और आधे चम्मच से कम ही इसमें गरम मसाला डालेंगे और इसमें जो है पानी डालकर जो है इसे दो तीन मिनट तक अच्छे से जो है मसाले को हम भून लेंगे। मसाले जो है अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें जो है एक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और टमाटर को गलने के लिए थोड़ा सा नमक डाल देंगे और टमाटर को भी मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। टमाटर जो है अच्छे से गल चुका है। अब इसमें जो है सोयाबीन डाल देंगे और सोयाबीन को जो है मसाले के साथ एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे। पानी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो है इसमें स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देंगे।
नमक डालने के बाद एक टुकड़ा अदरक का जो है अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और इसे लास्ट में डालेंगे। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है लास्ट में डालने से। और इसे ढककर जो है दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। फिर बाद में जो है कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और गैस को बंद कर देंगे और इसे दो तीन मिनट के लिए ढक देंगे। सच में soyabean ki sabji बहुत बढ़िया बनकर तैयार हुई थी। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी।